जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Abhyas online class में। दोस्तों मैं हूं कृष्णा और हम लोग तैयारी कर रहे हैं दोस्तों शिक्षक पात्रता परीक्षा की। दोस्तों टीटी का एग्जाम है, जल्द ही निकट आ चुका है, तो आपकी तैयारी अच्छी से बने रहे। तो दोस्तों इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखिए रही, देखते रहिए। तो दोस्तों हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे प्रैक्टिस सेट फोर के बारे में। दोस्तों प्रैक्टिस सेट फोर के पहले मैंने प्रैक्टिस सेट वन टू थ्री जो है अपलोड कर चुका हूँ। उसमें जो है आपका बाल विकास, पर्यावरण, हिंदी और मैथ्स के सभी वीडियो आप मैं अपलोड कर चुका हूँ। इसके अलावा अगर आप वर्ग दो की तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए भी मैं विज्ञान के लिए और सामाजिक विज्ञान के लिए उसके लिए अलग अलग वीडियो मैंने अपलोड कर चुका हूँ। नहीं देखे हो तो दोस्तों उन सभी वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पर जाके आप उन सभी वीडियो को जाके वॉच कर लीजिएगा। पहले इस वीडियो को जरूर देखिए, है ना दोस्तों। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे मैथ्स के पूरे दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको मैं सॉल्व करके बताऊंगा और जो क्वेश्चन जितना जो सरल रहेगा उसको मैं आपके लिए छोड़ दूंगा, जो आप प्रैक्टिस करके आसानी से समझ सकते हो। दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन जैसे ही आएगा उसे भी ऑन कर ले, ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप लगातार वॉच करते रहोगे बिना किसी रुकावट के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ये वीडियो, जिसमें हम लोग मैथ्स के जो है दस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों इसमें जो मैथ्स का क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है उसको मैं पहले ही सॉल्व कर चुका हूँ। नहीं देखे हो तो दोस्तों मैंने मेरा पिछला वीडियो आप देखे होगे तो आपको पता होगा, नहीं देखो तो दोस्तों पिछले वीडियो भी आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ, वहाँ पर जाके आप उन सभी वीडियो को आसानी से वॉच कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन जो स्टार्ट होगा दोस्तों एक सौ एक नंबर से कुछ स्टार्ट होगा। तो क्वेश्चन क्या बोला है इसमें, पैंतीस धन पंद्रह गुणा एक दशमलव पाँच। तो इसे सॉल्व करना है दोस्तों। तो ये क्वेश्चन आपके लिए सरल हो सकता है, लेकिन आपको सरल जो है इसको सॉल्व करने का तरीका क्या है, बॉडमास थ्योरी का इसमें जो है मेथड का यूज़ करना है। मतलब आपको क्या करना पड़ेगा, पहले भाग वाला, उसके बाद गुणा वाला, उसके बाद आपको जो है जोड़ने वाला, उसके बाद घटाने वाला, ये प्रोसेस आपको करना पड़ेगा। तो दोस्तों इसमें आपको गुणा वाला पहले दिखाई दे रहा है, तो मतलब क्या करना पड़ेगा आपको पंद्रह गुणा एक दशमलव पाँच। तो दोस्तों इसको आपको गुणा करना होगा, उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, जो आंसर आएगा, जो आंसर आएगा उसमें क्या करोगे दोस्तों आपको सॉरी जो आंसर जो आएगा उसमें क्या करना पड़ेगा आपको पैंतीस जो है ऐड करना होगा, तब जो है इसका आंसर आएगा। तो दोस्तों इसको मैं सॉल्व करके आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों इसमें क्या करोगे, जैसे ही आप इसको गुणा करोगे, किसका कितने को दोस्तों, जैसे ही पंद्रह गुणा एक दशमलव पाँच, मतलब क्या करोगे आप पंद्रह गुणा एक दशमलव पाँच है ना, इसको जब गुणा करोगे तो आपका जो सॉल्व करने के बाद आएगा आपका बाईस दशमलव पाँच, और बाईस दशमलव पाँच में जब क्या करोगे आप पैंतीस जोड़ोगे तो आपका आएगा संतावन दशमलव पाँच, और संतावन दशमलव पाँच क्या है, यही इसका आंसर। तो संतावन दशमलव पाँच आपको दिखाई दे रहा होगा बी सॉरी सी ऑप्शन में, तो क्या हो जाएगा, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। आप भी एक बार सॉल्व करके देखिए दोस्तों, ताकि आपका भी प्रैक्टिस हो जाए। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, क्वेश्चन मार्क दिया है अपॉन थ्री, उसके बाद दिया है बराबर रूट ऑफ दो सौ पच्चीस बट्टे पच्चीस। तो हमें क्या करना है, इसको सरल रूप में करना है। तो इसका आंसर क्या आएगा, एक नौ सत्ताईस और तीन। तो हमें जब सॉल्व करेंगे तब पता चलेगा दोस्तों। तो इसको सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो हमें जो ऊपर दिया गया है उसको क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं, बटे क्या हो जाएगा तीन, उसके बाद दिया है बराबर, और बराबर के बाद दिया है दोस्तों रूट ऑफ दो सौ पच्चीस, और दो सौ पच्चीस को हम लोग क्या कर सकते हैं, तो इसको सरल करने के लिए क्या करते हैं, पहले रूट ऑफ दो सौ पच्चीस लिख देते हैं, बटे सबको रूट को अलग अलग कर देते हैं, रूट ऑफ पच्चीस, इसको इस तरह से लिख सकते हैं ना दोस्तों। इसको तो हम लोग आसानी से इस तरह से रूप में इसको लिख सकते हैं। अब क्या करना है, तो दो सौ पच्चीस किसका वर्ग है, तो दो सौ पच्चीस जो है किसका वर्ग है दोस्तों, तो 225 जो है 15 का वर्ग है, तो क्या लिख सकते हैं यहाँ पर उसकी जगह 15 लिख सकते हैं, और 25 जो है 5 का है, तो ये इस तरह ये आ जाएगा। अब क्या करना पड़ेगा, हम जो ये तीन दिखाई दे रहा है उसको इधर ले जा सकते हो, ले जाने से पहले आप उसे काट भी सकते हो, पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, और यहाँ पास बचा तीन और इधर का तीन, जैसे ये इधर जाएगा ये कहाँ जाएगा, गुणे के रूप में आ जाता है, तो तीन तिया क्या हो जाएगा आपका नौ, तो एक्स का मान क्या आएगा नौ, तो मतलब जो क्वेश्चन मार्क दिया गया है वहाँ पास क्या आएगा, वो वहाँ पास आएगा नौ। तो दोस्तों इस तरह का उम्मीद करता हूँ इस तरह का क्वेश्चन अगर टी में पूछा जाएगा तो आप जरूर बना लोगे। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न इसमें जो दिया गया है एक हज़ार पर मासिक साधारण ब्याज जो है पंद्रह प्रतिशत है, तो वार्षिक ब्याज की दर क्या होगा, है ना दोस्तों, मासिक बोल रहा है ना, मासिक साधारण ब्याज का जो दर है वो पंद्रह प्रतिशत है, तो हमें क्या करना है, इसमें वार्षिक ब्याज की दर निकालना है। प्रश्न आप समझिए दोस्तों, एक हज़ार पर मासिक ब्याज जो है साधारण ब्याज है पंद्रह रुपये है, मतलब क्या हो रहा है इसमें आप समझिए प्रश्न को, उसमें बोल रहा है कि एक महीने सॉरी एक महीने का कितना रुपए ले रहा है, वो पंद्रह रुपये ले रहा है, ले रहा है, है ना। तो क्या हो जाएगा इसका जो है वार्षिक ब्याज की दर, मतलब जो है जो है तो एक महीने का कितना है, पंद्रह रुपया है, तो ये हो जाएगा आपका जो एक साल का कितना हो जाएगा आपका पंद्रह गुणा क्या करना पड़ेगा इसको बारह करना पड़ेगा। तो दोस्तों पंद्रह गुणा जैसे ही बारह करोगे तो आपको क्या करते हैं इसको करके देख लेते हैं, पंद्रह गुणा बारह तो क्या हो जाएगा, बारह पंचे हो जाएगा आपका साठ, साठ का शून्य हासिल आया छः, बारह एकम बारह, बारह और छः क्या हो जाएगा आपका अठारह, तो क्या हो जाएगा एक सौ अस्सी रुपये। तो एक सौ अस्सी रुपये क्या हो रहा है उसका जो है मेन जो है रुपये बनेगा। तो अब एक सौ अस्सी रुपये हो गया, तो अब क्या करना पड़ेगा हमें साधारण ब्याज के फार्मूला में रखना पड़ेगा। तो साधारण ब्याज बराबर क्या होता है, हमारा जो आया है वो कितना आया है एक सौ अस्सी रुपये आया है, और मूलधन कितना है हमारा जिसे पी कहा जाता है वो है एक हज़ार। हमें क्या करना पड़ेगा, हमें अब निकालना है, क्या निकालना है हमें मासिक दर, इसका क्या निकालना है दर, दर पूछा तो मतलब उसको मान लेते हैं आर गुणा यह हो जाएगा हमारा समय कितना दिया गया है इसमें, वो दिया गया है यहाँ पर समय भी नहीं दिया गया, तो दोस्तों इसको क्या मान लेते हैं टी, तो अपॉन क्या हो जाएगा ये हो जाएगा अपॉन का आपका हंड्रेड। तो इस तरह क्या करेंगे आप इसे सॉल्व कीजिए, तो ये यहाँ पास एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो, तो दोस्तों इस तरह क्या हो जाएगा ये कट जाएगा। अब कटने के बाद क्या होगा ये एक सौ अस्सी ये जो है इधर आने के पश्चात क्या हो जाएगा ये बट्टे नीचे आ जाएगा। उसके बाद क्या हो जाएगा मतलब ये जो पक्षांतर हो चुका है, अब पक्षांतर होने के बाद क्या हो जाएगा ये जीरो ये जीरो कट जाएगा, मतलब आपका जो दर है और समय है ये दोनों का गुणनखंड कितना आ रहा है आपका अठारह आ रहा है। तो दोस्तों अब जैसे ये अठारह आया तो उसके बाद क्या करोगे, हमें क्या करना पड़ेगा जो अठारह आया है वही क्या होगा दर होगा, है ना दोस्तों। अठारह क्या होगा इसका दर होगा, क्योंकि इसमें जो है वर्ष इसमें टाइम जो दिया है दोस्तों वो क्या होगा, क्योंकि टाइम जो दिया है वो है एक वर्ष, हमें एक वर्ष का निकालना है ना वार्षिक ब्याज की दर से हम लोग टी के जगह क्या मान रखेंगे एक, मतलब एक बार मैं इसको फिर से समझा देता हूँ दोस्तों अगर समझ नहीं आया तो 180 क्या है उसका साधारण ब्याज है, हमें निकालना है क्या एक हज़ार रुपये का वार्षिक ब्याज, तो एक वर्ष का हमें रेट निकालना है तो आर मान लिए, और उसका समय कितना होगा दोस्तों, मैं पहले टी माना था तो वहाँ पास एक आएगा ना, क्योंकि क्या बोल रहा है हमें एक वर्ष क्या ज्ञात करना है, बट्टे क्या हो जाएगा आपका सौ, तो ये जीरो ये जीरो कट गया, ये जीरो ये जीरो कट गया। अब दस जो है इधर पक्षांतर आएगा तो एक सौ अस्सी के बटे में आ जाएगा, तो ये जीरो ये जीरो कट गया, तो यहाँ पास केवल बचा क्या आपका आर बचा, और इंटू वन है तो समय है तो उसको नहीं गिनेंगे।
तो आर बराबर कितना है आपका अट्ठारह प्रतिशत, और अट्ठारह प्रतिशत क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। अठारह प्रतिशत की दर से वही जो रेट है वो क्या हो रहा है, एक महीने में पंद्रह रुपये बना रहा है। तो अठारह प्रतिशत सी ऑप्शन जो है इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न इसमें जो बोल रहा है दोस्तों, यदि एक में पाँच रुप पाँच नारंगी बेची जाती है, मतलब एक रुपये में कितना नारंगी बेचा जा रहा है, पाँच नारंगी बेचा जा रहा है, तो पच्चीस प्रतिशत की हानि होती है जब एक रुपये में पाँच नारंगी बेचा जाता है। तो कितने रुपए की, कितना प्रतिशत हानि होती है, पंद्रह प्रतिशत की हानि होती है। तो हमें क्या निकालना है, क्रय मूल्य निकालना है। तो दोस्तों क्रय मूल्य निकालने के लिए आपको पता ही होगा, तो पहले क्या करना, पहले विक्रय की जो दर है वो क्या है, पाँच रुपये प्रति नारंगी के हिसाब से अगर वो बेचता है तो उसमें मतलब उस समय क्या करता है, मतलब जो है पाँच नारंगी को एक रुपए में बेचता है, तब उसे हानि कितना का हो रहा है, उसे हो रहा है पच्चीस प्रतिशत की हानि हो रहा है। तो विक्रय मूल्य बराबर क्या होता है, क्रय मूल्य गुणा सौ बटे सौ माइनस लॉस परसेंट। मतलब मैं एक बार फिर से समझा देता हूँ इसको दोस्तों। तो क्या होगा इसका जो है विक्रय मूल्य, मतलब विक्रय मूल्य कैसे निकलेगा, ये निकलेगा आपका क्रय मूल्य, उसके बाद जो हो जाएगा ये ब्रैकेट में बड़ा, उसको बाद हो जाएगा hundred upon hundred minus loss percent, मतलब कितना परसेंट उसको नुकसान हो रहा है। तो यहाँ पास क्या कर देते हैं हम लोग, यहाँ पास इसको पुट करते हैं। तो यहाँ पास हमें निकालना है क्रय मूल्य, और यहाँ पास विक्रय मूल्य का मान दिया गया है पाँच, तो पाँच बराबर क्या हो जाएगा क्रय मूल्य, क्रय मूल्य को क्रय मूल्य लिख देते हैं क्योंकि हमें क्रय मूल्य ज्ञात करना है। हम उसके बाद क्या हो जाएगा आपका hundred upon hundred minus seventy, hundred बटे क्या हो जाएगा, माइनस क्या हो जाएगा लॉस परसेंट, लॉस परसेंट कितना है ट्वेंटी फाइव, तो सौ में से पच्चीस घटाएंगे तो क्या बचेगा आपका पचहत्तर, और ऊपर में क्या है सौ, तो हम लोग इसको काट देते हैं, क्या हो गया पच्चीस तिया पचहत्तर और पच्चीस चौक सौ, तो क्या हो गया चार बटे तीन। तो जब इधर पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तीन बटे चार। तो दोस्तों जो है इसका क्रय मूल्य कितना आया, तीन गुणा पाँच बटे चार, मतलब जो है पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह बटे चार। तो दोस्तों पंद्रह बटे चार क्या है, इसका आंसर आएगा पंद्रह बटे चार। क्या कर देते हैं इसको पंद्रह बटे चार, तो लेकिन ऑप्शन में तो पंद्रह बटे चार है ही नहीं, तो क्या करेंगे, यहाँ पर जो दिया गया है सभी क्या दिया है, मिश्र भिन्न में दिया गया है, और हमारा आंसर किस में आ रहा है, केवल भिन्न में आ रहा है। तो मिश्र भिन्न में जो दिया है वो क्या करेंगे, उसको पहले जो है इसको मिश्र भिन्न में बदल देंगे, जो साधारण भिन्न भिन्न जो दिया है उसको, तो क्या हो जाएगा चार तिया बारह, चार तिया क्या हो रहा है ये बारह हो रहा है। तो दोस्तों चार तिया बारह हो रहा है, मतलब क्या हो जाएगा उसका जो है तीन सही और बारह बोल रहा है, पंद्रह लाने के लिए हमें कितना उसमें जोड़ना पड़ेगा, चार तिया हो गया बारह, तो हम लोग क्या करेंगे उसमें तीन जोड़ेंगे तो हो जाएगा पंद्रह, और बटे नीचे में चार का चार दिया तो क्या हो जाएगा चार, तो, तो तीन सही तीन बटे चार क्या हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों तीन सही तीन बटे चार आपको कहाँ दिखाई दे रहा है, बी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। तो इस तरह क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। इस तरह आसानी से बना सकते हो दोस्तों अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न इसमें दिया है एक सौ पाँच, निम्नलिखित जो संख्या दिया गया है उसका औसत ज्ञात करना है। किसका किसका औसत ज्ञात करना है, दस, उन्नीस, इक्कीस, बाईस और अट्ठाईस का औसत ज्ञात करना है, एवरेज ज्ञात करना है। तो एवरेज बराबर क्या होता है, आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या। तो आंकड़ों का योग आप इसे प्रैक्टिस कीजिए दोस्तों, सभी आंकड़ों को अगर आप जोड़ते हो तो क्या हो जाएगा आपका आएगा सौ, और आंकड़ों की संख्या कितना है आपका पाँच, तो हम लोग इसको भाग देंगे तो क्या हो जाएगा पाँच बीसम आपका हो जाएगा सौ, तो बीस इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। औसत कितना है इसका एवरेज बीस, और बीस जो है बी ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहा है। आप इसे प्रैक्टिस कीजिए एक बार, बहुत ही सरल क्वेश्चन है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों एक सौ छः, किसी आयताकार पार्क की जो परिमिति दिया है वो छः किलोमीटर दिया गया है और क्षेत्रफल जो दिया है वो दो वर्ग किलोमीटर दिया है। इसका लंबाई और चौड़ाई का अंतर निकालना है। मतलब एक आयताकार मैदान है उसका क्या है एक परिमिति, परिमिति मतलब क्या हुआ है उसका परिमाप। एक आयताकार बना देता हूँ मैं, खेल का एक पार्क है ना, एक पार्क है, इसका जो है परिमिति मतलब ये जो दिया गया है उसका परिमाप जो दिया गया है मतलब सभी जो भुजाओं हैं उसका योग कितना है आपका जो है छः किलोमीटर है। कितना किलोमीटर है, छः किलोमीटर है। और जो है इसका क्षेत्रफल मतलब पूरा अंदर की भाग की बात करें तो पूरा छः किलोमीटर जो बना है इसका, तो इसका वो कितना है बना है, इसका क्षेत्रफल कितना आ रहा है आपका दो किलोमीटर। तो दोस्तों हमें क्या करना है, इसमें पहले इसकी लंबाई और चौड़ाई निकालना है। तो लंबाई और चौड़ाई निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, लंबाई तो पहले आयता पार्क जो है आयताकार पार्क है, है ना, उसका क्या हो जाएगा परिमाप। परिमाप क्या के लिए सूत्र क्या होता है, इसके लिए होता है दो गुणा सॉरी दो गुणा लंबाई गुणा क्या हो जाएगा चौड़ाई, है ना दोस्तों। तो क्या हो जाएगा लंबाई गुणा चौड़ाई, तो इसकी इसका आंसर कितना आ रहा है छः आ रहा है। तो मतलब क्या करेंगे अगर इसको दो से भाग देते हैं तो इस तरह क्या हो जाएगा, आ, केवल जल्दबाजी के चक्कर में इसको शॉर्टकट तरीके से आपको बता रहा हूँ। तो क्या हो जाएगा इसको दो से भाग करोगे तो आपका आएगा दोस्तों ये तीन आएगा, तो मतलब इस है ना दोस्तों, तो और तीन क्या हो सकता है ये दो और एक के रूप में अगर हम लोग इसको तोड़ते हैं तो क्या हो जाएगा आपका ये लंबाई और चौड़ाई, मतलब दो किलोमीटर क्या हो जाएगा उसका लंबाई होगा और एक किलोमीटर क्या होगा उसका चौड़ाई होगा। तो इस तरह से आप इसे सॉल्व कर सकते हो। लेकिन अगर मैं इसे फार्मूला तरीके से बताऊंगा तो दोस्तों ये बहुत लंबा हो जाएगा। तो, तो इस फार्मूला तरीके से बता देता हूँ दोस्तों, क्योंकि अगर आंकड़ा क्या होगा, अगर बड़ा होगा तो आप उसे भी सॉल्व कर सकते हो। अगर आपका आंकड़ा भी छोटा दिखाई दे रहा है तो आप चुटकियों में हल कर पा रहे हो, लेकिन अगर आंकड़ा बड़ा दिया तो आप कैसे करोगे। तो मैं इसके लिए फार्मूला तरीके से आपको बता देता हूँ ताकि आपको एग्जाम हॉल में कोई दिक्कत ना हो। तो इसके लिए क्या करोगे, तो यहाँ पास क्या हो जाएगा, पहले पार्क का जो परिमाप है, परिमाप के लिए क्या सूत्र होता है, दो गुणा लंबाई गुणा क्या होगा आपका चौड़ाई, ये एक फार्मूला हो गया। उसके बाद जो है पार्क का क्षेत्रफल, पार्क का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, दो गुणा लंबाई या चौड़ाई, मतलब क्या हो जाएगा दो किलोमीटर जो सॉरी इसके लिए क्या होगा लंबाई और लंबाई गुणा चौड़ाई, मतलब क्या होगा आपका लंबाई गुणा चौड़ाई। तो ये आपको ये हो जाएगा, ये हो जाएगा परिमाप, ये हो जाएगा क्षेत्रफल। अब इन दोनों का जो योग, जो क्या करोगे, ये दो दो सॉरी ये जो दोनों हैं उसके लिए क्या करोगे आप, एक बता रहा हूँ मैं फार्मूला, आप उसे याद रखिए। उसके लिए फार्मूला होगा आपका ए बी, ए को ए, ये है लंबाई और ये है चौड़ाई, तो ये इसके लिए क्या हो जाएगा ए बी बराबर आपका हो जाएगा ए प्लस बी का स्क्वायर, ये पूरा ब्रैकेट में रहेगा, माइनस उसके बाद हो जाएगा ए माइनस बी का पूरा ब्रैकेट, उसके बाद अपॉन क्या हो जाएगा फोर। तो दोस्तों क्वेश्चन ये फार्मूला आपको अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा होगा तो मैं एक बार फिर से बता देता हूँ। ए बी बराबर आपका क्या होगा, ए बी बराबर आपका होगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर। सॉरी मुझे इसमें लिखते नहीं बन रहा है तो शायद आपको प्रॉब्लम हो सकती है, तो मुझे प्रॉब्लम हो रही है लिखने में, तो आपको समझने में प्रॉब्लम हो सकती है। तो क्या हो जाएगा, इसके बाद हो जाएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर अपॉन हो जाएगा फोर। तो दोस्तों ये वाला फार्मूला है, आप इसे ज़रूर याद रखिए, कभी ना कभी आपके काम ज़रूर आएगा। तो ए प्लस, ये प्लस है, ए प्लस बी का square minus A minus B का होल स्क्वायर अपॉन फोर। तो अब क्या करोगे, इसमें जो है लंबाई और चौड़ाई, मतलब ए और बी को मान निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, अगर आप चार को इधर पुट करते हो तो क्या हो जाएगा, चार into A plus sorry four into A into B हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पास आया आपका फोर ए बी, और फोर ए बी मतलब क्या हुआ, ए गुणा बी, ए गुणा बी मतलब क्या होगा, ये आपका क्षेत्रफल होगा। और ए और बी का मान क्वेश्चन में क्या दिया गया है, दो दिया गया है। अगर क्वेश्चन अगर आप उसमें दूसरा दिया रहेगा तो आप दूसरा पुट कीजिए, मतलब क्या होगा, अगर ए और बी की जगह हम लोग दो पुट करते हैं तो क्या हो गया, चार दूनी आठ हो जाएगा। तो ये हो गया इधर का आठ बराबर। अब क्या हो जाएगा, इधर जो बचेगा वो क्या बचा आपका, ए प्लस बी, अब दिमाग में रखिए ए प्लस बी बचा है और बीच में क्या है माइनस, उसके बाद है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये बचा हुआ है। तो अब क्या करोगे, इसके लिए फार्मूला है ए प्लस बी का होल स्क्वायर के लिए और ए माइनस बी के लिए होल स्क्वायर का ये भी एक फार्मूला है, तो आप उसे याद रखिएगा दोस्तों। ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B, ठीक है। तो इसके लिए मैं इसको तोड़ के बता देता हूँ, A square plus B square plus two A B, उसके बाद है कोष्टक में आप लिखोगे, उसके बाद ए माइनस बी का होल स्क्वायर के लिए भी अलग से फार्मूला है, उसके लिए क्या है दोस्तों, A square plus B square minus two A B. आप इसे जनरली तौर पर पढ़े होंगे, जब माइनस अंदर चला जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा और ये माइनस जो है प्लस है ये भी माइनस हो जाएगा और जो माइनस है वो क्या हो जाएगा प्लस। तो दोस्तों इस तरह बी स्क्वायर ये बी स्क्वायर कट जाएगा और ये ए स्क्वायर और ये ए स्क्वायर कट जाएगा, बचा क्या आपका टू ए बी और टू ए बी, और two A B two A B मिलकर क्या बना आपका फोर ए बी बना है ना दोस्तों। तो क्या बना आपका फोर ए बी। तो दोस्तों इस तरह क्या हो जाएगा फोर ए बी आया यहाँ पास, तो इस तरह क्या हो जाएगा आपका नौ और एट है ना, नौ और एक में क्या हुआ, यहाँ पास है नौ और यहाँ पास एट, इन दोनों को जब घटाएंगे तो क्या हो जाएगा आपका जो बचेगा वो क्या आएगा, वो आएगा आपका एक। और यही एक क्या है दोस्तों, इसका जो है चौड़ाई है, क्या है चौड़ाई। और तो लंबाई क्या होगा दोस्तों, जब इन दोनों का जो है आप जो लंबा मतलब क्षेत्रफल का जो पहला समीकरण निकला है उसमें मान रख दीजिए। पहला समीकरण क्या है आपका निकला था ए और बी है ना, ए इंटू बी मतलब एक का मान और इन दोनों का जो गुणनफल है वो कितना है दो है, तो मतलब क्या हो जाएगा आपका जो है आया है वो क्या हो जाएगा, अगर लेंथ को हम लोग एक रखते हैं तो हमारा जो चौड़ाई है वो कितना मिलेगा, सॉरी चौड़ाई को हम लोग एक रखते हैं तो आपका जो लंबाई निकलेगा वो कितना निकलेगा, आपका निकलेगा दो। तो इस तरह आप आसानी से इस फार्मूला से आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों ये क्वेश्चन शायद आपको लिए मैं समझाया हूँ वो अच्छे से समझ नहीं आया हो, अगर समझ आ गया हो तो दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, अगर समझ नहीं आया हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि इसी क्वेश्चन को फिर से बताइए, तो मैं इसको फिर से एक से अलग से वीडियो बनाकर आपको ज़रूर समझाऊंगा। तो दोस्तों इस तरह क्या हो जाएगा, इन दोनों का अंतर, इन दोनों का अंतर निकालना है तो इन दोनों का अंतर क्या हो जाएगा, दो क्या है उसका लंबाई है और एक क्या है उसका चौड़ाई है। तो जब इसको घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, एक आंसर आ जाएगा। तो एक किलोमीटर जो इसका है क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। तो बी ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहा है वही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न इसमें जो दिया है वो क्या है, point zero one plus P square equal to one. तो यहाँ पास पी का मान निकालना है, मतलब क्या होगा, जीरो दशमलव जीरो एक, तो पी बोल रहा है तो क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पास जो पी दिया है उसको क्या करेंगे, यहाँ पर भाग है, भाग को क्या कर देते हैं गुणा में, तो जैसे गुणा में बदलेंगे तो क्या हो जाएगा, वो बटे में आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा पी स्क्वायर है ना, और बराबर में क्या दिया गया है एक, तो एक के बराबर क्या कर देते हैं हम लोग, उसको पक्षांतर कर देते हैं, तो बराबर जो है वो उसके बराबर क्या हो जाएगा, बराबर में चला जाएगा। तो मतलब जो इसका आंसर क्या आएगा, आंसर नहीं मतलब अगला स्टेप क्या आएगा, point zero one equal to क्या आ जाएगा आपका पी स्क्वायर। तो दोस्तों जब क्या करेंगे, पी स्क्वायर जो है इसका वर्ग को हटाएंगे तो ये किस में आ जाएगा आपका रूट में आ जाएगा, जीरो दशमलव जीरो वन बराबर आ गया आपका पी स्क्वायर। अब जब सॉरी, तो आप क्या करेंगे, ये तो वर्ग हट चुका है, तो अब क्या करेंगे, अब इसको जो करनी है उसको हटाने के लिए क्या हो जाएगा, इसका जो सही आंसर आएगा जब करनी को हटाएंगे तो दोस्तों इसका आंसर क्या आ जाएगा, जीरो दशमलव वन, जीरो दशमलव क्या हो जाएगा, वन इसका आंसर आ जाएगा। और जीरो दशमलव वन आपको कहाँ दिखाई दे रहा है, तो जो दोस्तों जीरो दशमलव वन आपको दिखाई दे रहा है बी ऑप्शन में, तो और बी ऑप्शन जो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न थोड़ा आपको टफ लगे लेकिन उतना भी टफ नहीं है जितना आप सोच रहे हो दोस्तों। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, यदि ए और बी दो धन पूर्णांक हो तथा ए की पावर एक्स बराबर चौंसठ हो तो निम्नलिखित में से x जो है a की x पावर a का मान नहीं हो सकता। कौन सा मान है जो नहीं हो सकता? इसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, a की पावर x बराबर कितना बोल रहा है, चौंसठ बोल रहा है। आप इसे याद रखना है, तो आपको मान पुट कर करके देखना है दोस्तों। A की जगह आप पहले दोस्तों एक रखोगे तो क्या हो जाएगा, वो कभी नहीं आएगा, चौंसठ तो नहीं आएगा। तो नीचे हम अगर आप क्या रखते हो, दो रखते हो, एक आधार ए जो है आधार है और x क्या है यहाँ पास जो है घातांक है, तो अगर इसका मान जो है आप रखोगे टू, ए इक्वल टू क्या रखते हो टू, तो यहाँ पास चौंसठ कब आएगा, तो क्या हो जाएगा, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस दूनी चौंसठ, मतलब कितना बार गुणा किए हो, मतलब एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब टू की पावर सिक्स जब आप इसे करते हो, टू की पावर सिक्स, तब आपका क्या होता है इसमें चौंसठ आता है। तो इसमें क्या हो जाएगा, टू की पावर सिक्स करते हो तब आया आपका चौंसठ।
तो सिक्स की पावर है ना दोस्तों, तो अब अब क्या करना है, इसको पलटी करना है। तो जब इसको पलटी करेंगे दोस्तों क्या करेंगे, मतलब छः की पावर टू, मतलब क्या हो जाएगा, छः की पावर टू करते हैं ना, मतलब सिक्स गुणा सिक्स, क्योंकि प्रश्न में यही बोला है ना, एक्स की पावर क्या करना है, एक रखना है, तो है ना। तो क्या हो जाएगा, छः छः का छत्तीस, तो छत्तीस ऑप्शन में दिखाई दे रहा है क्या, ऑप्शन में तो दिखाई दे रहा है, तो क्या हो जाएगा, ये ऑप्शन तो नहीं होगा, है ना। अगला ऑप्शन, अगला जो है आधार को चेंज करके देखते हैं। पहला ऑप्शन में क्या किए थे, दो को करके देखे थे, अब क्या करके देखते हैं, तीन को करके देखते हैं। तो तीन को करके जब देखते हैं तो क्या हो जाएगा, यहाँ पास जो है सबसे पहले क्या रखेंगे, तो पहले रखेंगे तीन। अब तीन को कितने बार गुणा करें कि चौंसठ आए, तीन तिया हो जाएगा आपका नौ, सॉरी तीन तिया हो जाएगा नौ, नौ अठारह, नौ तिया सत्ताईस, और सत्ताईस आपका हो जाएगा सात, सत्ताईस तिया हो जाएगा आपका इक्यानवे। तो इक्यानवे तो ये तो नहीं आ रहा है ना चौंसठ से, तो ये क्या हो जाएगा, अगर हम लोग आधार को तीन मानते हैं तो वो गलत हो जाएगा, है ना दोस्तों। तो हम लोग क्या करेंगे, अब आधार को क्या मानते हैं, चार मान के देखते हैं। आधार को क्या मानते हैं अब, चार। अगर क्या करते हैं, चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ, मतलब चार की घात तीन रखते हैं तो क्या हो जाएगा, वो आंसर आ जाएगा। मतलब चार की घात तीन रखें तो आ गया आज का आंसर। तो अब क्या करना है, इसको पलटी करके देखना है, मतलब तीन की घात चार, मतलब तीन की घात अगर क्या करते हैं चार, तो अभी सॉल्व किए थे दोस्तों तीन की घात चार किए थे तो क्या आया था इक्यासी, जो भी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, मतलब ये वाला भी नहीं होगा और ये वाला भी नहीं होगा। तो ऑप्शन बचा क्या आपका, ए बचा है और डी बचा है। तो अब लोग क्या करते हैं, आधार को फिर से चेंज करके यहाँ पास देखते हैं। तो आधार को फिर से चेंज करेंगे तो उसके बाद क्या हो जाएगा हम लोग देखेंगे। तो जब आधार को आप कर करके देखिए दोस्तों, उसके बाद क्या होगा, जो है इसका आंसर क्या आएगा मैं बता रहा हूँ। तो है ना दोस्तों, इसका जो सही आंसर जो आएगा वो होगा आपका, हमारा क्या आंसर ऑप्शन बचा है, केवल ए बचा है और हमारा डी बचा है। तो दोस्तों ए जब को हम जब सॉल्व करते हैं तो ये दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन कैसे आएगा दोस्तों, टू की पावर एट, जब हम लोग स्टार्टिंग में निकालते थे तो क्या हो जाएगा एट, है ना। तो दोस्तों जब आधार हम लोग आठ मानेंगे और घात क्या हो जाएगा दो हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा आठ ही आठ ही चौंसठ, तो आठ ही आठ ही क्या हो जाएगा चौंसठ। तो दोस्तों ये तरह क्या हो जाएगा, ये जो आठ तो रहा है लेकिन क्या आपका क्या करेंगे टू की पावर एट करते हैं, मतलब दो को कितने बार करें आठ बार, तो है ना दोस्तों। तो क्या हो जाएगा आपका दो सौ छप्पन तो आएगा ही आएगा। तो दोस्तों इस तरह क्या हो जाएगा, हम लोग क्या करते हैं तो इसमें जो आएगा 250 जो आपको दिखाई दे रहा है वो नहीं आएगा। तो दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा तो आपका समय बहुत ज़्यादा जाएगा, तो क्योंकि इसमें सॉल्व करके ही देख रहे हैं दोस्तों, क्योंकि इसमें आपकी कोई शॉर्टकट ट्रिक तो है ही नहीं। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगर आप इसके बारे में अगर कोई शॉर्टकट ट्रिक होगा तो आप मुझे ज़रूर बताइए दोस्तों, है ना दोस्तों, ताकि अन्य सब भी इसके लिए अलग से मैं एक वीडियो बना दूंगा अगर आप मुझे कमेंट करके बताओगे तो। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न इसमें जो बोल रहा है कि एक दिया गया है सरल रेखा, है ना, उसमें जो मान दिया गया है कोण क्यू ओ आर, मतलब आपका दिया गया है ये क्यू, ये आपका ओ और ये आर। तो दोस्तों इसमें कोण क्यू ओ आर का जो मान दिया गया है वो कितना दिया गया है आपका थ्री एक्स, कितना दिया गया है थ्री एक्स। और जो है पी ओ आर, मतलब पी ओ आर ये वाला कोण, इसका मान दिया गया है टू एक्स प्लस टेन, मतलब क्या हो जाएगा plus two x plus ten. तो हमें एक्स का मान निकालना है, तो हम जानते हैं कि ये क्या यहाँ पास क्या बन रहा है पी ओ क्यू क्या बन रहा है एक सरल कोण, और सरल कोण का जो मान होता है वो क्या होता है 180 अंश होता है। तो सभी को जोड़ते हैं तो क्या हो जाएगा हमें 180 अंश जो है मिलना चाहिए। तो जब सबको जोड़ देते हैं क्या हो जाएगा, ये जोड़ेगा तो क्या हो जाएगा three x plus two x हो जाएगा आपका फाइव एक्स, तो बराबर हो गया फाइव एक्स प्लस टेन, और प्लस टेन है जब इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा आपका सत्तर हो जाएगा। अब हम लोग क्या करते हैं इसमें दस घटा देंगे तो, तो अब क्या हो जाएगा इधर आया आपका फाइव एक्स, तो फाइव एक्स क्या कर देंगे जब एक्स का मान निकालेंगे तो पाँच से घटा पाँच को बटे में लिख देंगे तो क्या हो जाएगा पाँच तिया आपका हो गया पंद्रह और आया दो, तो क्या हो जाएगा पाँच चौके बीस, तो क्या हो जाएगा एक्स का मान कितना है चौंतीस आया। तो बहुत सरल था दोस्तों, तो आप इस तरह के क्वेश्चन भी आएगा। तो चौंतीस कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, बी ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहा है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है अगर तीन सौ पैंतीस पेनों का मूल्य जो है तीन हज़ार नौ सौ पैंतालीस रुपये है, आसन्न इसी तरह के तीन दर्जन पेन का मूल्य क्या होगा। तो आसन्न इसी तरह के तीन दर्जन पेनों का मूल्य क्या होगा। तो ये दोस्तों ये आप दो तीन तरीके से आप इसे हल कर सकते हो। तो मैं आपको उस हल करने का जो है आप इसको पहले हल करने के लिए आप पहले एक पेन का मूल्य निकालिए। एक पेन का मूल्य निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, तीन हज़ार नौ सौ जो दिया गया है पैंतालीस, उसको क्या करोगे आप तीन सौ पैंतीस से भाग दीजिए। उसके बाद क्या करोगे एक पेन का मान निकलेगा, और एक पेन का मान निकालने के पश्चात इसमें बोल रहा है तीन दर्जन, तो क्या हो जाएगा तीन दर्जन बोल रहा है तो एक दर्जन में बारह होता है तो तीन दर्जन में दर्जन में कितना होगा बारह तिया छत्तीस, तो छत्तीस पेन की कीमत आपको निकालना होगा। जो एक पेन की कीमत है उसको छत्तीस से गुणा कर दोगे तो आपको छत्तीस पेन की कीमत निकल जाएगा। तो दोस्तों इसको मैं दूसरे तरीके से बता रहा हूँ तो जिसमें आपको एक पेन निकालने की जरूरत नहीं है, तो आप इस अनुपात समानुपात से बना सकते हो। तो मतलब अब मैं इसको समझा रहा हूँ, समझिए। दो सौ पैंतीस पेन की जो कीमत है वो कितना दिया गया है आपका तीन हज़ार नौ सौ पैंतालीस रुपये दिया गया है। ठीक है दोस्तों, तो हमें क्या बोल रहा है इसमें तीन दर्जन, तीन दर्जन में कितना पेन आता है बारह तिया छत्तीस, तो छत्तीस पेन की कीमत क्या होगा। ये हो गया आपका एक्स अनुपात वाई अनुपात, ये है ना दोस्तों, ये हो जाएगा आपका समानुपात। उसके बाद ये हो जाएगा जेड और इसको ए मान लेते हैं ना दोस्तों। तो क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर जो अनुपात क्या बनेगा दो सौ पैंतीस अनुपात आपका बनेगा तीन हज़ार नौ सौ पैंतालीस समानुपात पैंतीस अनुपात आपका एक्स। तो इस तरह क्या हो जाएगा, इसका ऑप्शन जो है सही निकालना है दोस्तों। आप कैसे निकालोगे, यहाँ पास आपका है क्या है, तो ये हो जाएगा तीन हज़ार नौ सौ पैंतालीस गुणा पैंतीस बटे आपका हो जाएगा दो सौ पैंतीस। तो इस तरह क्या हो जाएगा, वही आंसर होगा दोस्तों जैसे आप एक पेन का निकाले थे दोस्तों। इसमें क्या हो जाएगा, अब ये तो आ गया, अब इसको क्या करना है, तो हमें क्या करेंगे, जैसे इसको काट देते हैं तो दोस्तों जैसे ही इसको काटेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा जो आएगा जब इसे आप आसानी से काट के देखिए, पाँच से काट के देखिए, पैंतीस से काट के देखिए, तो इसका आंसर जो आएगा दशमलव में आएगा दोस्तों। तो इसमें क्या हो जाएगा, छः सौ चार दशमलव आपका आएगा चौंतीस। तो छः दशमलव जो है छः सौ चार दशमलव चौंतीस, तो हमें क्या बोला गया है छः सौ चार दशमलव चौंतीस, तो मुझे कहीं नहीं दिखाई दे रहा है ऑप्शन में, तो यहाँ पर ऑप्शन दिया ही नहीं है, ऐसा मत सोचिएगा, क्योंकि इसमें क्या बोला है आसन्न, मतलब उसी के निकट का हमें क्या करना है, आंसर बताना है। तो इसमें हमारा जो आया है क्या आया है छः सौ चार दशमलव चौंतीस आया है। तो छः सौ चार के निकट क्या है, छः सौ चार के निकट है आपका छः सौ। तो दोस्तों छः सौ क्या हो जाएगा इसका आसन्नता, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने पूरे दस क्वेश्चन को कवर किया है। तो ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें, वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर ले ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप लगातार वॉच कर सकते हो बिना किसी रुकावट के। इसके अलावा मैंने बहुत सारी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, आप उन सभी वीडियो का फायदा जरूर उठाइए दोस्तों। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा हूँ, वहाँ पर जाके उन सभी वीडियो को आसानी से वॉच करिए, बिना किसी रुकावट के आप देख पाओगे मेरे इस सभी वीडियो को। आपको लगातार जो है दोस्तों पढ़ाता रहूँगा, तो मेरे चैनल पर बने रहिए, इस वीडियो को पूरा देखिए, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम।